Good morning aspirant, स्वागत है आप सबका फोकस ऑन Education में। मैं एजुकेटर आप सबके लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस लाई हूँ for TGT PGT English literature. तो आपको इसमें अच्छे पॉइंट्स मिलेंगे, इसे ज़रूर रिमेंबर कर दीजिए। आप अपने 24 घंटे का 6 मिनट इस वीडियो को दीजिए, अपने नॉलेज को इन्हेंस करिए।
पॉइंट पर आते हैं, वो क्या है? Aristotle has use ethos for, ethos किसके लिए एरिस्टोटल ने यूज़ किया है? तो ये करेक्टर के लिए इन्होंने यूज किया है। इस पॉइंट को याद रखिएगा, कई बार ये एग्जाम में पूछा गया है, ठीक है। नेक्स्ट पॉइंट क्या है कि every great poet as a teacher, किसने कहा और किसके लिए कहा कि हर एक ग्रेट पोएट जो है वो कैसा होता है, टीचर होता है। तो ये विलियम वर्ड्सवर्थ ने कहा था, किसके लिए कहा था? तो जॉर्ज ब्यूमोंट के लिए कहा था। इस पॉइंट को याद रखिएगा, ठीक है। नेक्स्ट पॉइंट है, यहाँ पे आपको सोसाइटी और फाउंडर देखने को मिल रहा है, जैसे कि चौसेरियन सोसाइटी को किसने फाउंड किया था, तो ये फर्न, फर्नीवेल थे जिन्होंने ये काम किया था, चौसर सोसाइटी को स्टैब्लिश किया था। उसी तरह से सैटेनिक स्कूल ऑफ पोएट्री किसने किया था, तो लॉर्ड बायरन ने किया था। सैली स्कूल किसने किया था, तो स्टील ने किया था। शेक्सपियरियन सोसाइटी किसने किया था, तो ये भी स्टील ने किया था। द क्लब किसने किया था, तो जॉनसन ने किया था, ये आपको पता होगा इसके बारे में। फिर कैल यार्ड पोएट्री स्कूल किसने किया था, तो जेम्स बैरी ने किया था। तो इसको याद रखिएगा, ये मुझे नया मिला, ठीक है। मैं कुछ सोसाइटी के बारे में तो जानती थी, बट इतनी ज़्यादा नहीं, इतना ज़्यादा मैंने नहीं जानती थी। ये आपके लिए इम्पोर्टेंट पॉइंट रहेगा। चलिए आते हैं हम नेक्स्ट पॉइंट पर। ये क्या है, from whom T S Eliot use a propa-, propagandist, a salesman, clever advertiser rather than great critic. ये किसने कहा था, तो ये मैथ्यू अर्नोल्ड के द्वारा, मतलब मैथ्यू अर्नोल्ड के लिए कहा था किसने, टी एस इलियट ने। नेक्स्ट पॉइंट क्या है, हु सेड, किसने कहा मिल, जो, Matthew Arnold think too much of the use of literature and too little of its pleasure. मतलब मैथ्यू अर्नोल्ड क्या कहते हैं, बहुत ज़्यादा सोचते हैं अपने लिटरेचर, अपने साहित्य के यूज को, लेकिन उसके प्लेजर, उसमें क्या आनंद मिलता है ये नहीं ज़्यादा सोचते। तो ये किसने कहा था, याद रखिएगा, ये है एच डब्ल्यू गार्डन। तो इनका नाम याद रखिएगा, ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, मुझे ऐसा लगा कि काफ़ी इंपॉर्टेंट है, तो इसे याद रखिएगा। नेक्स्ट पॉइंट क्या है, देखिए, I am forced by the five senses to fear the life senses. ये कहाँ से ये लाइन ली गई है, इम्पॉर्टेंट है ये लाइन, आपने पढ़ी होगी इस लाइन को। तो ये हेम्स इन डार्कनेस से ली गई थी, और ये है किसकी थी तो आपको पता ही होगा, देखिए नीचे लिखा है, ये है आपके निज़ीम इजिकल, आपको पता है निज़ीम इजिकल एक इंडियन पोएट हैं, लेकिन इसे हम ज्यूस के नाम से जानते हैं। ये एक ज्यूस पोएट थे और इंडिया में रहे, इंडिया में ही ये इनकी पैदावाइश है, इंडियन बॉम्बे के नाम से इन्हें जानते हैं, ठीक है। और ये किन किस एडिटर में इन्होंने वर्क किया, कई बार ये एग्ज़ाम में पूछा गया है, तो याद रखिएगा क्वेस्ट नाम की मैगजीन थी जिसमें यह वर्क किया, फिर पोएट्री इंडिया में यह काम किया, फिर इम्प्रिंट में काम किया, तो इसे याद रखिएगा। नेक्स्ट क्या है, the age of restoration is called so because, तो रेस्टोरेशन एज को ऐसा क्यों कहते हैं, क्यों कहा जाता है रेस्टोरेशन एज? इसलिए कहा जाता है because Charles second was restore at that age. इस एज में चार्ल्स सेकेंड को फिर से गद्दी पर बैठाया गया था, इसीलिए इस एज को रेस्टोरेशन एज के नाम से जानते हैं, यानी रिस्टोर करना। नेक्स्ट पॉइंट क्या है कि Browne believe that all the poetry was putting infinite with the finite, मतलब पोएट्री कैसी होती है, इन्फिनाइट होती है विद इन द फिनाइट। ये कही ये बात सही है, ऐसा क्या ब्राउनी ने कहा था? तो यस, ब्राउनी ने ऐसा माना था, ये बात बिल्कुल करेक्ट है। नेक्स्ट पॉइंट क्या है, ये है आपका who was defined Tennyson as come what may he will be one of our greatest poet. ये किसने कहा था? तो ये जे एम हॉपकिंस ने डिफाइन किया था टेनिसन को कि what come what may he, he मतलब यहाँ पे कौन है, Tennyson, he will be one of great poet, इनको एक ग्रेट पोएट के नाम से हम जानते हैं। नेक्स्ट है, आप जानते हो कि ये टर्म, ये क्या है, पैथेटिक फैलेसी, इसके बारे में तो जानते ही होंगे ये क्या होती है। ये होती है attribute of human capacity to nature's object similar to personification. जैसे पर्सनिफिकेशन में क्या होता है, किसी ऑब्जेक्ट को हम पर्सनिफाई कर देते हैं, जैसे कि नदी होती है तो उसको हम आंचल की तरह बोल सकते हैं, बादल होते हैं, आ, पानी जैसे जो बरसता है, रेन होता है तो हम आंसू की तरह पोएट्स कभी-कभी उसको बोल देते हैं, है ना। तो ये सब क्या है, पर्सनिफाई कर देते हैं इन्हें हम नेचुरल ऑब्जेक्ट को। तो इसमें भी क्या किया जाता है कि नेचर को क्या, नेचर ऑब्जेक्ट को एज ए ह्यूमन कंट्रीब्यूट किया जाता है पैथेटिक फैलेसी में, तो इसको याद रखिएगा। और ये सिमिलर टू कैसा होता है, पर्सनिफिकेशन की तरह होता है। नेक्स्ट पॉइंट क्या है, the, the Comus was inspired by, जो मिल्टन ने कॉमस लिखा था तो ये किससे इंस्पायर्ड था, तो ये द टेम्पेस्ट था, उससे इंस्पायर्ड था, ठीक है, तो याद रखिएगा। तो ये थे कुछ इंपॉर्टेंट एंड शॉर्ट वीडियो जो आपके कमिंग एग्ज़ाम जो कि माना जा रहा है कि 15 अगस्त से पहले हो जाएंगे TGT PGT के, तो इसमें आपको ज़रूर ये हेल्प करेगा, ठीक है। आप अपने 24 घंटे का मुश्किल से 6-7 मिनट इसे दे दीजिए। थैंक यू एस्पिरेंट, आपका दिन शुभ हो।